जिला विधिक सेवा प्राधिकरण मेड़ता के निर्देशानुसार तालुका समिति मुख्यालय मकराना पर विश्व तंबाकू दिवस के मौके पर विधिक चेतना शिविर का आयोजन किया गया। समिति सचिव जितेंद्र कुमार ने बताया कि शिविर में पैनल अधिवक्ता राजेश कुमार पारख द्वारा शिव कॉलोनी वासियों को तंबाकू सेवन से होने वाले नुकसान के बारे में जानकारी दी। पारख ने बताया कि तंबाकू किसी भी रूप में फायदेमंद नहीं हो सकता। इसके सेवन से कैंसर, फेफड़े खराब होना, लिवर कैंसर फैलना आदि गंभीर रोग पैदा हो जाते हैं। इस मौके पर शिविर में उपस्थित ताराचंद सोलंकी को नशा छोड़ने का संकल्प लिया। नन्हे मुन्ने बच्चे अवनी भंडारी, आरव पारख ने पोस्टर बनाकर लोगों को तंबाकू सेवन नहीं करने के लिए प्रेरित किया। एडवोकेट राजेश पारख, तलत हुसैन ने संबोधित करते हुए कहा कि मनुष्य जीवन मिला है तो उसे स्वस्थ और सुंदर बनाए रखना हमारी जिम्मेदारी है। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ दिमाग निवास करता है, इसलिए शरीर को बेवजह खराब नहीं करे। खाद्य पदार्थ है जो स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है और जिनसे रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, ऐसी चीजों का सेवन करे। इस मौके पर अनेक गणमान्य नागौर जिला मकराना मेरे क्षत्रिय स्वर्णकार समाज संस्था ने कोविड 19 से पीड़ित समाज बंधुओं के लिए सहयोग करने का निर्णय लिया है, जिसमें समाज में जरूरतमंद परिवार के मुखिया के निधन होने पर संस्था द्वारा इक्कीस हजार रुपये की सहायता करने की घोषणा की थी। इसी परिप्रेक्ष्य में इस योजना को क्रियान्वित धरातल पर लाडनू तहसील में किया गया है। संस्था के सचिव घनश्याम तोसावड़ ने बताया कि लाडनू तहसील से तीन पात्र परिवारों के प्रार्थना पत्र जिला उपाध्यक्ष, तहसील अध्यक्ष एवं शहर अध्यक्ष की अभिशंसा के साथ प्राप्त हुए, जिन पर संस्था के पदाधिकारियों की टीम ने तीनों परिवारों को सहयोग राशि के चेक देने की स्वीकृति प्रदान की और आज स्वर्णकार समाज भवन लाडनू में जिला अध्यक्ष कालूराम रोडा, उपाध्यक्ष रमेश डावर, तहसील अध्यक्ष महालचंद डावर, शहर अध्यक्ष मुरलीधर कड़ेल एवं पूर्व तहसील अध्यक्ष राधेश्याम रोड़ा लाडनू को तिरसठ हजार रुपये के तीन चेक संस्था के संरक्षक रामानंद अग्रोया, अध्यक्ष कालूराम रोड़ा, महामंत्री प्रेमराज सोलीवाल, जिला मंत्री घनश्याम तोसावड़, कोषाध्यक्ष कन्हैयालाल मोसुन, आपदा मंत्री जितेंद्र देवाल, एडवोकेट दीपक सोनी, विद्याधर अग्रोया, कार्यालय मंत्री एवं वरिष्ठ जिला उपाध्यक्ष रामचंद्र रोड़ा परबतसर एवं सत्यनारायण लूनसरा वाले मेड़ता सिटी ने लाडनू स्वर्णकार भवन में उपस्थित होकर दिए। भवन में संस्था के विधि प्रकोष्ठ सदस्य लालचंद डावर एवं शहर कार्यकारिणी के पदाधिकारी भी उपस्थित थे।
साथ ही लाडनू के सभी पदाधिकारियों को निर्देशित किया गया कि संबंधित परिवार को आप चेक देते समय किसी भी परिवार की कोई फोटो नहीं खींचेंगे, नहीं किसी का प्रचार प्रसार करेंगे। इस मौके पर संस्था के पूर्व कार्यकर्ता समाज सेवी रामस्वरूप तोसावड निम्बी जोधा निवासी ने इक्कीस हजार रुपये की एक परिवार की सहयोग राशि प्रदान की है। इसी के साथ पूर्व लाडनू तहसील अध्यक्ष राधेश्याम रोड़ा ने आज दस हजार रुपये और देकर एक परिवार की सहयोग राशि दी है। दोनों भामाशाहों का संस्था की ओर से जिलाध्यक्ष कालूराम रोड़ा ने आभार व्यक्त करते हुए कहा कि संस्था की निर्धारित की गई योजनाओं को आप और हम सब मिलकर सफल बनाएंगे और धरातल पर वास्तविक क्रियान्वित करके दिखाएंगे। महावीर इंटरनेशनल वीराधरा केंद्र कुचामन सिटी द्वारा कोरोना लॉकडाउन में रात दिन कड़ी ड्यूटी देकर परिश्रम करने वाले पुलिस के साथियों का संस्था द्वारा थानाधिकारी रामवीर जाखड़ को कोरोना में सावधानी हेतु एन पचानवे मास्क दिए व नाकाबंदी कर रहे सभी पुलिस वालों को मास्क दिए। साथ ही वीर अशोक अजमेरा ने अपनी सुपुत्री चेताली का जन्मदिन सादगी से मनाया व सभी पुलिस भाइयों को लीची जूस व टॉफी देकर आशीर्वाद लिया। कार्यक्रम में वीरा अध्यक्ष सरोज पाटनी, वीरा सुनीता गंगवाल, वीरा सीमा काला, वीरा कोमल जोशी, वीरा सीता, वीर अशोक गंगवाल, वीर अशोक अजमेरा, वीर सुभाष पहाड़िया, वीर रामावतार गोयल, अमन पाटनी, तुषार काला ने सहयोग किया। सभी को सहयोग हेतु सुभाष पहाड़िया ने धन्यवाद ज्ञापित। जायल कस्बे के राजकीय सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर अपने पिता स्वर्गीय घनश्याम व्यास की स्मृति में उनके पुत्र मनोज कुमार मधुसूदन रमाकांत व्यास द्वारा बनाए गए टीन शेड का लोकार्पण परिवार सदस्यों द्वारा किया गया। इस मौके पर विकास समिति के अध्यक्ष रामस्वरूप काकानी, ओम प्रकाश व्यास, रमेश चंद्र काकानी, श्याम सुंदर तापड़िया, रामदेव राव, गिरधारी सेन, मुकेश सोनी, आनंद जोशी जोशी, रामेश्वर टेलर्स आदि मौजूद रहे। अस्पताल स्टाफ गोकुल सिंह राठौर द्वारा भामाशाह परिवार का आभार। बोरावड़ कस्बे के राजकीय स्वास्थ्य केंद्र पर मंगलवार शाम को टिन शेड का लोकार्पण किया गया। इससे मरीजों और उनके साथ आए परिजनों को बड़ी राहत मिल सकेगी। यहां लाइन में खड़े होने वाले मरीजों को छाया के लिए महावीर इंटरनेशनल वीर ग्रुप की प्रेरणा से टिन शेड लगाया गया है। इसके साथ ही स्वास्थ्य केंद्र पर उपकरण व अन्य सामग्री में सहयोग करने वाले भामाशाहों का सम्मान किया गया। इस दौरान मंगल चंद श्रीकिशन मोर ने टिनशेड, सत्यनारायण पवन कुमार मोर की ओर से ऑक्सीजन कंसंट्रेटर, अशोक कमल सरावगी की ओर से चिकित्सा उपकरण, बछराज गैलड़ा की ओर से व्हीलचेयर व अग्निशमन यंत्र भेंट करने पर सम्मान किया गया।
इस दौरान महावीर इंटरनेशनल के अध्यक्ष विजयराज चौरडिया, वीरा केंद्र अध्यक्ष मंजुलता भंडारी, अशोक लुनिया, रायचंद बोथरा, कैलाश चंद तिवारी, सुरेश सोनी, विकास चोरडिया, जब्बर चंद खबिया आदि का भी चिकित्सा व्यवस्थाओं में सहयोग के लिए सम्मान किया गया। चिकित्सा अधिकारी प्रभारी सुनील विश्नोई ने भामाशाहों का आभार प्रकट किया। इस मौके पर चिकित्सालय स्टाफ सहित वैश्विक महामारी कोरोना वायरस की रोकथाम एवं संक्रमण पर काबू पाने हेतु सरकार द्वारा जारी जन अनुशासन लॉकडाउन के तहत जारी नई गाइडलाइन को लेकर उपखंड अधिकारी मकराना सैयद शीराज अली जैदी की अध्यक्षता में व्यापारियों की एक आयोजित हुई। बैठक में डिप्टी एसपी रवि राज सिंह, तहसीलदार दिनेश कुमार शर्मा, थानाधिकारी रोशनलाल सामरिया मौजूद रहे। बैठक में उपखंड अधिकारी जैदी ने व्यापारियों को बताया कि कोरोना वायरस की रोकथाम एवं संक्रमण को कम करने के लिए राज्य सरकार द्वारा लॉकडाउन लगाया गया था, जो कोरोना के लगातार बढ़ते संक्रमण पर काबू पाने में काफी कारगर भी रहा है। उन्होंने बताया कि लॉकडाउन के चलते निर्धारित समय पर प्रतिदिन उपभोग की जरूरी वस्तुओं की बिक्री की छूट दी गई थी तथा अन्य सभी दुकानें प्रतिष्ठान बंद किए गए थे। अब कोरोना के संक्रमण एवं मरीजों में लगातार हो रही कमी को देखते हुए सरकार द्वारा जन अनुशासन मॉडिफाइड लॉकडाउन के तहत जारी नई गाइडलाइन में ढील दी गई है, जो 2 जून 2021 के प्रभावी होगी। उन्होंने बताया कि नई गाइडलाइन के तहत सभी व्यापारी मंगलवार से गुरुवार तक प्रातः 6 बजे से सुबह 11 बजे तक गाइडलाइन की पालना के साथ अपने प्रतिष्ठान खोल सकेंगे। 11 बजे बाद सभी प्रतिष्ठान बंद कर दिए जाएंगे। एसडीएम जैदी ने बताया कि व्यापारियों को जन अनुशासन मॉडिफाइड लॉकडाउन की गाइडलाइन की सख्ती से पालना करनी होगी। गाइडलाइन की पालना नहीं करने पर सख्त कानूनी कार्यवाही की जाएगी। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के दौरान कुछ लोगों द्वारा कई वस्तुओं की कीमत निर्धारित दर से अधिक वसूलने की शिकायतें भी पाई गई थी। कोई भी व्यापारी वस्तुओं की निर्धारित दर से अधिक राशि वसूल नहीं करे तथा ऐसा करते हुए पाए जाने पर उक्त आरोपी के खिलाफ सख्त कानूनी कार्यवाही की जाएगी। सदर बाजार व्यापार मंडल के सचिव नितेश सोनी ने पुलिस प्रशासन से दुकानदारों के सुबह 6 से 12 बजे तक चालान नहीं बनाए ताकि दुकानदारों को आर्थिक भार नहीं पड़े। इस दौरान सदर बाजार व्यापार मंडल के सचिव नितेश सोनी, सदर बाजार व्यापार मंडल के उपाध्यक्ष शकील अहमद गैसावत, मकराना व्यापार संघ के अध्यक्ष शिवराज गुर्जर, सचिव कमल खंडेलवाल, कोषाध्यक्ष जावेद खिलजी, लक्ष्मण परलानी, व्यापारी शब्बीर अहमद, शिवराज, रूपचंद सोनी, कमल टेलर, नवल कुमार, अब्दुल रहीम, सुरेंद्र सोनी, नितेश सोनी, मोहम्मद शकील सहित।
डॉट। पाली के एक कांस्टेबल समेत चार जनों को भारी मात्रा में स्मैक के साथ नागौर पुलिस ने सोमवार को धर दबोचा। वे कार से अजमेर की ओर से आ रहे थे। नाकाबंदी के दौरान पकड़े गए इन आरोपियों के पास 201 व 400 मिलीग्राम के साथ करीब ढाई लाख रुपए भी बरामद हुए। ये स्मैक किसी को सप्लाई के लिए नागौर जा रहे थे। गिरफ्तार आरोपियों में एक शातिर नागौर की संजय कॉलोनी का है। ये आपस में रिश्तेदार बताए गए हैं। दो जायल का तो एक कंवलीसर का रहने वाला है। आरोपियों को तीन दिन के रिमांड पर लिया है। ये कई बरसों से मादक पदार्थ की तस्करी में लिप्त थे। पुलिस अधीक्षक श्वेता धनखड़ के निर्देश पर मादक पदार्थ की तस्करी के विरोध में चलाए जा रहे अभियान के तहत एएसपी संजय गुप्ता, डेगाना सीओ नंदलाल सैनी व थावला थाना प्रभारी हीरालाल के नेतृत्व में एक टीम बनाई गई थी। टीम नाकाबंदी कर रही थी। इस दौरान रविवार की रात अजमेर की तरफ से आ रही कार रोकी गई। कार में सवार चार युवक थे और पुलिस को मामला संदिग्ध लगा। पहले तो इनमें से एक ने खुद को कांस्टेबल बताते हुए पुलिस की तलाश से बचने की कोशिश की, पर उसकी नहीं चली। पुलिस ने तलाशी ली तो उसमें 201 ग्राम स्मैक के साथ दो लाख इक्यावन हजार की नकदी बरामद हुई। पुलिस की इस कार्रवाई में पाली की पुलिस लाइन में तैनात कांस्टेबल रविंद्र विश्नोई 33, शीशपाल विश्नोई 26, राकेश विश्नोई 25 और हीरा लाल विश्नोई 40 को गिरफ्तार किया गया। कांस्टेबल रविंद्र विश्नोई पाली की रिजर्व पुलिस लाइन में तैनात है और वो मूलतः जायल का रहने वाला है, जबकि शीशपाल संजय कॉलोनी नागौर, हीरालाल कंवलीसर नागौर तो राकेश जायल का निवासी है। ये आपस में रिश्तेदार भी हैं और काफी समय से इस काम में लगे थे। जिला मुख्यालय पर महिला थाने में दो दिन पहले दर्ज हुए नाबालिग बच्ची के अपहरण के मामले में खुलासा हो गया है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए सोमवार को एक नाबालिग को दस्तयाब कर लिया। नाबालिग बच्ची भी उसके साथ ही थी। इसके बाद बच्ची को बाल कल्याण समिति के समक्ष पेश कर बालिका गृह भेजा गया। वहीं आरोपी नाबालिग को बाल सुधार गृह भेजा गया है। नागौर शहर निवासी पिता ने महिला थाने में अपनी 16 साल नाबालिग बच्ची का अपहरण किए जाने की नामजद रिपोर्ट सौंपी थी। इस पर कार्रवाई करते हुए पुलिस ने नाबालिग को बीकानेर जिले के नोखा से 16 वर्षीय आरोपी नाबालिग लड़के के साथ दस्तयाब कर लिया। इसके बाद नाबालिगा के 161 के तहत बयान लिए जाने के बाद उसे बाल कल्याण समिति के समक्ष पेश किया गया, जहां बच्ची के हितों को ध्यान में रखते हुए बाल कल्याण समिति ने उसे बालिका गृह भिजवाया। वहीं आरोपी नाबालिग को निरुद्ध कर बाल संप्रेषण गृह भिजवाया है। मामले में अपहरण के साथ ही पोक्सो और एससी एसटी की धाराएं भी दर्ज की गई है। मामले की जांच नागौर।
युवा हिंदू गौरक्षा सेवा समिति के द्वारा गर्मी के मौसम को देखते हुए डॉक्टर नरेंद्र चौधरी अब सीबीएम हॉस्पिटल मकराना के आर्थिक सहयोग से शहर में मूक पशुओं के पानी की व्यवस्था के लिए कुंडिया रखी गई। समिति के संस्थापक पूरनमल सुरेश कुमावत ने बताया, बत्तीस दिनों से शहर की मूक पशुओं और पक्षियों के लिए प्रतिदिन हरा चारा, पौष्टिक आहार एवं रोटियां खिलाई जा रही है और साथ साथ में शहर में समाज सेवकों द्वारा लगाए गए परिंदे एवं कुड़ियों को साफ करके उनमें पानी की व्यवस्था के लिए पानी का ट्रैक्टर लगाया गया है। लॉकडाउन रहेगा तब तक पूरी सावधानी पूर्वक हर रोज सेवा का कार्य निरंतर किया जाएगा। इस मौके पर समिति के संरक्षक ठाकुर मोहन सिंह चौहान, संस्थापक पूरनमल सुरेश कुमावत, अंकित तंवर, अध्यक्ष मनीष सांखला, उपाध्यक्ष राघव सोलंकी, शक्ति सिंह, विजेंद्र सिंह, भरत सिंह, रवि प्रजापत, पवन प्रजापत, रमेश बागड़ी, उदय सिंह, संजय नाथ, सुखराम गांधी, नवीन स्वामी, सहयोगी भामाशाह, डॉक्टर नरेंद्र चौधरी, महेंद्र महेश्वरी, विष्णु झंवर, नितेश जैन, दिनेश झंवर, विजय लड्डा, पुष्पेंद्र सिंह लडोली, सुरेंद्र सोनी, पार्षद शक्ति सिंह चौहान, शंभू सिंह चौहान, कमल मधानिया, लालूराम चौहान, अरुण सोलंकी, जितेंद्र कच्छावा, मनोज शर्मा, तेजपाल बागड़ी, सीताराम सैनी आदि ने।